हेलो, मैं हूं जीशा और आप देख रहे हैं The Cinema Show. आप शुक्रवार को रिलीज हुई फिल्में डार्लिंग्स और बुलेट ट्रेन की रिव्यू हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अगर पसो पेश में है कि इस हफ्ते क्या देखा जाए तो आप हमारा वीकली कैलेंडर भी चेक कर सकते हैं। शो पर वापस लौटते हैं। आज के एपिसोड में बात होगी दिल्ली क्राइम के सीजन टू की, जिसका ट्रेलर आ चुका है। फैन के हाथ पकड़ने पर क्यों भड़के Shahrukh Khan? मॉल में घूमते सलमान में पब्लिक ने ऐसा क्या देखा जो लोग उन पर तरस खाने लगे? horror universe का हिस्सा बनने जा रहे हैं Ayushmann Khurrana. कॉफी विद करण पर ना बुलाए जाने पर तापसी ने क्या बीफिटिंग रिप्लाई दे दिया? आइए इन खबरों पर विस्तार से बात करते हैं। मशहूर फिल्म एक्टर और film maker Andy Serkis Madame Tussauds wax museum के founder Marie Tussaud's की बायोपिक बनाने जा रहे हैं। मैरी की लाइफ पर एक biographical वेब सीरीज प्लान की गई है। Madame नाम से बन रही इस सीरीज को Andy Serkis ही प्रोड्यूस और डायरेक्ट करेंगे। Shefali Shah और Rasika Duggal star web series Delhi crime के दूसरे सीजन का ट्रेलर आ गया है। इस बार सीरीज में एक गैंग की कहानी दिखाई जाएगी जिसे डीसीपी वर्तिका अपनी टीम के साथ पकड़ने की कोशिश में लगी हुई है। Delhi Crime 2 26 August को Netflix पर स्ट्रीम होनी शुरू होगी। विकी कौशल की मेघना गुलजार डायरेक्टेड फिल्म सैम बहादुर की शूटिंग शुरू हो चुकी है। ये फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ की कहानी है। इसमें विकी के साथ साथ फातिमा सना शेख और सानिया मल्होत्रा जैसे एक्टर्स भी काम कर रहे हैं। इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो viral हो रहा है। ये एक एयरपोर्ट का वीडियो है जिसमें शाहरुख अपने बच्चों आर्यन और इब्राहिम के साथ एयरपोर्ट से बाहर निकलते दिख रहे हैं। इतने में एक फैन आकर शाहरुख का हाथ पकड़कर selfie लेने लगता है। शाहरुख फटाक से उसका हाथ झटक देते हैं। इस घटना के दौरान आर्यन शाहरुख को शांत कराते नजर आ रहे हैं। धनुष की आगामी फिल्म तिरुचित्रम्बलम का ट्रेलर आ गया है। ये एक म्यूजिकल ड्रामा फिल्म है। मित्रन जवाहर डायरेक्टेड इस फिल्म में धनुष के साथ राशि खन्ना, नित्या मेनन और प्रकाश राज जैसे एक्टर्स नजर आने वाले हैं। ये फिल्म 18 अगस्त को रिलीज होने जा रही है। Salman Khan Dubai के मॉल में घूमते दिखे, मगर उनके साथ एक जत्था चल रहा था। जान से मारने की धमकियों के बीच सलमान आगाह हो गए हैं। अब पब्लिक इस वीडियो पर कमेंट करके कह रही है कि क्या लाइफ है यार आदमी की, वो खुलकर घूम तक नहीं पा रहे। फहद फासिल की नई मलयालम फिल्म मलयन कुंजू आ रही है। इसमें फहद के साथ साथ राजेश विजयन और इंद्रंस जैसे एक्टर्स नजर आएंगे। साजीमोन प्रभाकर डायरेक्टेड ये फिल्म 11 अगस्त को Amazon Prime Video पर रिलीज होगी। बाला के बाद Ayushmann Khurrana और अमर कौशिक दोबारा साथ काम करने जा रहे हैं। ये फिल्म दिनेश विजन की हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स का हिस्सा होगी। वीएफएक्स हैवी इस फिल्म में आयुष्मान एक vampire का रोल कर सकते हैं। फिलहाल फिल्म प्लानिंग स्टेज में है। द ग्रे मैन की सफलता के बाद इसके मेकर्स ने इसे एक स्पाई फ्रेंचाइजी में तब्दील करने का प्लान बनाया है। मगर अपनी पब्लिक ये जानना चाहती थी कि क्या इस फ्रेंचाइजी में लोन वुल्फ का रोल करने वाले धनुष की भी वापसी होगी। पिछले दिनों एक सोशल मीडिया पोस्ट के माध्यम से धनुष ने बताया कि वो इस सीरीज की अन्य फिल्मों में भी नजर आएंगे।
कॉफी विद करण का सातवां सीजन चल रहा है। हालिया बातचीत में तापसी पन्नू से इस चैट शो में नहीं बुलाए जाने के बारे में पूछा गया। इसके जवाब में तापसी ने कहा कि मेरी सेक्स लाइफ इतनी इंटरेस्टिंग नहीं है कि मैं करण जौहर के शो पर जा सकूं। सूरज बड़जात्या की नई फिल्म ऊंचाई का पहला पोस्टर रिलीज किया गया। इस पोस्टर में अनुपम खेर, अमिताभ बच्चन और बोमन ईरानी एक पहाड़ चढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। इन लोगों के अलावा इस फिल्म में डैनी, नीना गुप्ता और परिणीति चोपड़ा ने भी काम किया है। ऊंचाई 11 नवंबर को सिनेमाघरों में रिलीज के लिए स्केड्यूल्ड है। 9 अगस्त को तेलुगु फिल्मों के स्टार mahesh babu का बर्थडे होता है। इस साल उनके जन्मदिन के मौके पर उनके फैन क्लब्स ने महेश की ब्लॉकबस्टर फिल्म pokiri की स्क्रीनिंग आयोजित की है। 9 अगस्त को दुनिया भर में फिल्म के 175 से ज्यादा शोज दिखाए जाएंगे और उससे आने वाले पैसे एमबी फाउंडेशन को डोनेट कर दिए जाएंगे। एक पोस्टर के साथ अन्नू कपूर ने अपनी नई फिल्म hum do humare barah अनाउंस की। इस पोस्टर में अन्नू एक मुस्लिम परिवार के मुखिया के तौर पर दिखाई दे रहे हैं, जिसके परिवार में ऑलरेडी 11 बच्चे हैं और पत्नी 12वां बच्चा एक्सपेक्ट कर रही है। इस वजह से फिल्म पर इस्लामोफोबिया फैलाने के आरोप लग रहे हैं। इस पोस्टर को आपत्तिजनक बताया जा रहा है। कुछ समय पहले फिल्म मेकर राजीव राय ने कहा था कि वो अपनी फिल्म त्रिदेव की रीमेक पर काम कर रहे हैं। उन्होंने इस बात की भी चर्चा की थी कि इस फिल्म में Salman Khan नजर आ सकते हैं, मगर हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सलमान के इस फिल्म में नजर नहीं आने की बात कही जा रही है। तमिल फिल्म विक्रम वेदा को हिंदी में इसी नाम से रीमेक किया गया है। फिल्म के हिंदी रीमेक में ऋतिक रोशन और सैफ अली खान लीड रोल्स कर रहे हैं। ये फिल्म 30 सितंबर 2022 को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। फिर खबरों में फिल्म को आगे खिसकाए जाने की बात कही जा रही थी, पर अब मेकर्स ने स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि विक्रम वेदा तय तारीख पर ही रिलीज होगी। The Cinema Show के आज के एपिसोड में इतना ही। आपके लिए इन खबरों को लिखा है हमारे साथी श्वेतांक ने। कल फिर मुलाकात होगी। और अगर आपने Lallantop Cinema के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्यों नहीं, आप किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? प्लीज कर दीजिए सब्सक्राइब, तुरंत कर दीजिए। तब तक के लिए bye bye, good night.
English वाली कौन सी फिल्में पक्के से देखनी है ये बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.